हलो गाइस, वल्कम बेक तो माई चैनल, केनडा की मौच, कैसे हो आप, केम छो बदा, आज मैं आपके साथ एक एसी कंट्री की बात करना चाहता हूँ, जो केनडा से बहुत इजी ले जा सकते हो आप, और उस कंट्री का नाम है क्यूबा, क्यूबा आ जाने के लिए केनडा से वीजा की जरूरत नहीं होती, आप जब क्यूबा जाओगे, तभी वहां पे एरपोट पे ही आपको वीजा मिल जाता है, वेजिटेरियन के लिए थोड़ा टफ पड़ता है, पर बेजिक्स चीजे मिल जाती है, हम यहां से गए थे, तभी हम कर से ही खाना ले गए थे, तो वो इजी रहता है, मुझे वहां पे दो एक्टिविटी जयादा पसंद आई थी, वो मैं आपके साथ सेर करना चाता हूँ, तो देखे, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो पहले जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, फर्स्ट एक्टिविटी है डोल्फिन शो, डो कुबा की में लेंग्वेज स्पैनिस है, इसलिए कोज जयादातर स्पैनिस में बाते कर रहा है, यह डोल्फिन का कोज है, जिसने अच्छे से उसको ट्रेंड किया है, बानि बानि बानिह लाह स्वैप कर दन्हों Welcome to theonz, वे सम्छलां लोग्लोग्टी उन्हां, मié है इलमे प्सल्पफ्य को northwestern तर को जाते, बानो में प्सक्थ बह吉 realism बानो जीर期 में व्सक्ञाप्रोग pourquoi içammed को डोल्फिन का नाम पांचोलो है कोच पेले सबको पैंचोलो से मिलवा रहा है कर दोल्फिन सबी के पास से गुजरेगी और आप उसे डच भी कर सकते हो कर दो लंपिन अ हाट षास सब쉽ाना। कर दोल्फिन लंपिन समयाट secondo भी कर लंकोलोशड़ना है कर दोल्फिन सुड़ है कर दोल्फिन संही हो आप व व गुबोखर NHK आए अवार झालाओ, प्लाओ झालाओ, प्लाओ झालाओ! अभी डॉल्फिन अभी को किस करेगा सब्सक्राइबरा व得 जो के जैबरा टी याम का मुँति वे ती अ ैसिय वो त pointingे?? मिम्हुूük стен अराफो है तेंगे!! जोफिय को स कि बिलेंगे!! तेंगेización bbe ए लिलेंगेल! ऍसका मचलोव अषैंने कर दो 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 वी डॉल्फिन चार लोगों के बीच में जाएगी और आप उसे उठा भी सकते हो कर दो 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 झाल झाल कोच के कहने पर साल्सा डांस करेंगे करेंगे बिल्सेज करेंगे या ङी जा केँगे यार के वेँगे और साल्सा डिल्सेश्टा यद्लोगोडि के ग IR गिल्सेश्ट्ट्र गी है या को ड्लै दी नियु ते आफनिंप कर दो अच्जा है। एक यूज आफ आफ्बै लुद्टी गह स्वाइब केंगे कारी को अच्छी मेरा बागा बागा है। क्या कारना मेरी किषितिन अच्छी किष्ची को बागा है। पर लग रहा था, पर होसला रखके कर लिया है. दूसरी एक्टिविटी है, स्नोर्कलिंग, जिसमें आप स्विम करके दर्याई जीव देख सकते हो. जो स्विमिंग में एक्सपर्ट होते हैं, वो ही लोग ये एक्टिविटी कर पाते हैं. मैं स्विमिंग में एक्सपर्ट नहीं था, इसलिए मैंने नहीं की. Overall, अच्छा experience रहा था. अगर आपको और information चाहिए, तो comment किजिए.